तो जो भी डीजी एमस के एक्जामिनिशन दिये हैं चाहे वो माइनिंग सरदार का एक्जामिनिशन हो चाहे वो गैस्टेस्टिंग का एक्जामिनिशन हो यह सभी एक्जामिनिशन को लेके एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि वर्ष 2022 के खान अधिनियम मतलब बेसिकली ये कहा है कि ये नोटिफिकेशन बहुत ज़्यदा सर्कुलेट हो रहा है बहुत ज़्यदा वाइरल हो रहा है तो हम लोग देखेंगे कि क्या ये सही है या नहीं है और इसके आने वाले टाइम के बारे में भी बात करेंगे कि क्या हो सकता है तो सबसे बहले लिखा है वर्ष 2022 में खान अधिनियम 1952 यानि माइन सेक 1952 CMR 2017 Metalliferous Mines Regulation 1961 के तहद समक्षता प्रमान पत्र परिक्षाएं सभी सुचीबद भारती भासाओं में ली जाएगे गैस जाच सरदार माइनिंग मेट और ब्लास्टर के अगली परिक्षाएं छे महने के अंदर ली जाएगे तो चली अभी तो हम लोग देख लिए कि यह सर्कूलिट हो रहा है अब हम लोग देखते हैं कि यह सही है कि नहीं है तो आथिंटिकेट करने के लिए आप कोई भी ब्राउजर ऑपिन कर लेंगे यहां पर में Chrome browser open कर रहा हूँ और DGMS टाइप करेंगे सिर्फ DGMS उसके बाद कुछ आता है तो उसको कट करके हटा देंगे और इंटर करेंगे इसके बाद जो पहला लिंक आ रहा है डिरेक्टेट जेनरल अफ माइन सेप्टी www.dgms.gov.in इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद जो पूरी तरह से उपन हो जाएगा तो आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप थोड़ा सा नीचे जाएगे और नीचे में आपको कुछ यहां पे वाट्स न्यू में कुछ नोटिफिकेशन पार होते देखेंगे आप में को यहां व्यू आल में क्लिक करना है व्यू आल में क्लिक करने के बाद आपके पास सारा नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आप 30 तरीक या 31 तरीक अडेट का नोटिफिकेशन देखेंगे जो कि यहां पर दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि CBT 2022, from the year 2022, all mining competency certificate examination under the Mines Act 1952, Coal Mines Regulation 2017 and Metalliferous Mines Regulation 1961 will be conducted in all entitled Indian languages. next examination of gas testing, sardar, mining mate and blaster certificate of competency may be conducted within 6 months, यहां पर एक चीज़ आप गौर करेंगे, यहां पर date भी दिया हुआ है, यहां पर date भी दिया हुआ है, 30-12-2021 जो यह जारी करता date है, इस time issue हुआ है यह, और 31-5-2022 का date डाला हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि 31 मई 2022 से पहले ही आपका examination ले लिया जाएगा, तो यहां पर तू 6 मन्त लिखा आएगे, 6 महने के अंदर आपका examination हो जाएगा, बट originally बात करें, तो 5 महिने में, DGMS का यह अनुमान है, जैसा यहां पर date डाला हुआ है, उसके एसाब से, 5 महने के अंदर ही आपका examination हो जाएगा, क्योंकि आपकर आप एक जन्वरी से count करेंगे, तो 31 मही यह 5 महिना होता है, तो 5 महिने के अंदर आपका examination conduct हो जाएगा, यहां पर notification को click करके जब हम पढ़ेंगे, तो वही notification जो हम लोग पढ़ेंगे हैं, वही notification है English में, from the year 2022, all mining competency examination वही सब दिखा हुआ है, अब यहां पर 2-3 चीज़े हम लोग बात करने वाले है, क्या जो examination हुआ अभी सरदार का, gas testing का, mining mate का, blaster का, यह सारा examination cancel हो जाएगा, इसका DGMS ने अभी तक कोई answer नहीं किया है, इस पूराने जो notification है, पूरा का पूरा, पूरा notification में कहीं भी यह जिक्र नहीं है, कि पूराना examination cancel होके re-examination किया जाएगा, यहां पे examination, conduction का बात किया गया है, re-examination का बात नहीं किया गया है यहां पे next exam का बात किया है, मतलब अगला परिक्छा यहां पे यह नहीं बोला है कि इसका जो परिक्छा है वो cancel करके लिया जाए तो basically इसका मतलब यह भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि जो तख़ लड़के माइनिंग सरदार वाले उन्होंने इन्हों ayam सब्सक्राइब करें तो अब शंती हुष की जनवरी में होने वाला उखम पॉर्ड चीज़ की तक फॉत तो इस लिए अभी तक DGMS उस चीज को लिए कि कुछ किलियर नहीं किया है लेकिन एक चीज मैं आपको बता देता हूं अगर DGMS के वेब साइट पे रिजल्ट का लिंक आ जाता है मतलब है कि एक्जामिनिशन कैंसिल नहीं होने वाला है किसे भी हाल में अगर लिंक नहीं आता है तो चांसेस है कि जो एक्जामिनिशन भी हुआ है वो कैंसिल हो जाए बट इन माई ओपेनियन मुझे ये लगता है मेरे प्रशनली मुझे ऐसा लगता है क्योंकि DGMS ने ये नोटिश निकाल दिया है कि 6 मेहने के अंदर एक्जामिनिशन होगा नेक्स्ट इग्जामिनिशन तो चांसेस नहीं है कि एक्जामिनिशन कैंसील हो जहा हुँआ से इसका मतलब यह हुआ कि आपका एक एक आटेंट वरबाद हो गया जो मद्धिपर्देश के है जो जारखंड के है जो बिहार के है जो यूपी साइट के है इनका एक्जामिनिशन हिंदी में होगा और जो तमिल नाडू से है उनका तमिल में ठीक है जो करनाटका से है उनका कर्णड में इन भासा में एक्जामिनिशन होगा तो बिसिकली ये पहला CBT examination था इसलिए इतना सारा problem आया और candidate ने strike भी किया था और DGMS Central Zone में जाके बाद भी किया था उसी के कारण ये फैसला DGMS के तरफ से लिया गया है तो जैसा कुछ भी update आता है future को लेके वो मैं आपको बता दूँगा फिलाल मैं इतना कह देता हूं कि माई से पहले जैसा के DGMS का अनुमानित है और सबकुर सिच्वेशन अगर कंट्रोल में रहता है तो माई से पहले 31 माई से पहले आपका examination हो जाएगा पोर्टल भी खोल दिया जाएगा जल्दी जैसे खोलेगा मैं inform कर दूँगा आपको मेरे चैनल देखते रहेएगा सब्सक्राइब कर लिजे अभी और जैसा भी अपडेट आएगा मैं बताता रहूँगा आपको मैं फिलाल बता देता हूँ कि examination cancel होने का chances मेरे हिसाब से कम है बट अगर link नहीं डाला जाता है तब तक आप उमीद कर सकते एक बार अगर result का link आ गया तो फिर भूल जाएए कि आपका exam cancel होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए keep watching keep supporting till then जैहन